हेलो दोस्तों, welcome back to channel. आप सभी का फिर से स्वागत है D commerce में। दोस्तों ये है आपका अपना यूट्यूब चैनल और आज मैं सीए दीपक पटेल आपके अपने D commerce वाले चैनल पे लेकर आ रहा हूँ chapter number 6 trial balance and rectification of errors. तो दोस्तों ये जो चैप्टर है ये बहुत ही ईजी चैप्टर है और इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इसके पहले जो है हमने चैप्टर नंबर 5 तक सारे टॉपिक्स कवर कर लिए हैं। तो प्लीज़ आप जर्नल एंट्री और लेजर वाला टॉपिक जरूर देख कर आइएगा इस चैप्टर के लिए स्पेसिफिकली, क्योंकि ये जो चैप्टर है ये पूरा लेजर के ऊपर बेस्ड है और रेक्टिफिकेशन ऑफ जो एरर है वो बेस्ड है आपका जर्नल एंट्रीज के ऊपर। तो ये दोनों चैप्टर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उस वीडियो को देखकर फिर आइए। फिर यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं chapter number 6 trial balance and rectification of errors. सबसे पहली बात, ट्रायल बैलेंस कब बनाना है? जब हमारा लेजर अकाउंट बन जाए उसके बाद जो लेजर अकाउंट का बैलेंस आता है उस बैलेंस से हम बनाते हैं ट्रायल बैलेंस। अब आपको एक बात पता होगी कि हमारे पास दो टाइप के बैलेंस होते हैं, एक होता है डेबिट और दूसरा होता है क्रेडिट। दो बैलेंस होते हैं, डेबिट और क्रेडिट। और आपको ये भी बात पता होगी कि हम हर जर्नल एंट्री में दोनों बैलेंस को रिकॉर्ड करते हैं। हमारी हर जर्नल एंट्री में कोई ट्रांजैक्शन डेबिट भी होता है और कोई अकाउंट क्रेडिट भी होता है। तो हमको क्या करना है, जो भी हमने लेजर अकाउंट बनाया उसका बैलेंस आया होगा तो उसके बैलेंस को लेकर हमको ट्रायल बैलेंस बनाना है। और एक बात ध्यान में रखिए, ट्रायल बैलेंस क्यों बनाते हैं? ताकि हमें पता चले कि हम जितने भी लेजर अकाउंट बनाए हैं वो सारे सही हैं। कैसे पता चलेगा? जब हमारा डेबिट और क्रेडिट का टोटल मैच हो जाएगा तब हम ये बोल सकते हैं कि हमारा जो ट्रायल बैलेंस है वो मैच हो चुका है और हमारा बुक्स ऑफ Accounts जो है वो सही है। ठीक है, अब आते हैं डेफिनेशन में। ट्रायल बैलेंस क्या होता है? सबसे पहला, trial balance is a statement showing the balances showing the debit and credit total, debit and credit total of ledger account so as to provide arithmetic accuracy. यानी कि प्लस माइनस में कुछ गड़बड़ी हो तो ये हमको बता देगा। Trial balance provide proof of accounting accuracy of recording the transaction, but one cannot rely on trial balance wholly as sometimes it may not be accurate because of the error of complete omission or other error that cannot be detected easily, but still the debit and credit side being balanced. ये क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है हर बार ट्रायल बैलेंस आपकी गलती निकाल कर नहीं देगा। अगर गलती आपकी अर्थमेटिकल एक्यूरेसी हुई तो ट्रायल बैलेंस निकाल के दे देगा, लेकिन अगर आपकी गलती ऐसी है जो कि डेबिट और क्रेडिट दोनों को नील इफेक्ट कर दे रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं किया, ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं किया उसको क्या बोलते हैं? ओमिशन। कोई ट्रांजैक्शन अगर आपने रिकॉर्ड नहीं किया तो अब आप बताओ, अगर आपने रिकॉर्ड ही नहीं किया तो उसके डेबिट और क्रेडिट में कोई एंट्री हुई क्या? नहीं हुई। डेबिट और क्रेडिट में कोई भी एंट्री नहीं हुई, तो जाहिर सी बात है डेबिट साइड का टोटल और क्रेडिट साइड का टोटल मैच हो ही जाएगा, क्योंकि कोई भी एंट्री पास नहीं हुई है। या तो फिर आपने एक ही एंट्री को दो बार पास कर दिया तो भी ट्रायल बैलेंस का टोटल मैच हो जाएगा, क्योंकि जितना डेबिट किया आपने उतना ही क्रेडिट भी किया। तो कुछ गलतियां ऐसी होती है जो कि ट्रायल बैलेंस पता नहीं लगा पाता, ठीक है। But still the debit and credit side being balanced, गलती होने के बावजूद भी डेबिट साइड और क्रेडिट साइड बैलेंस हो जाते हैं, ठीक है। Trial balance is an important statement in the accounting process as it shows the final position of all the accounts and help in preparing the financial statement. क्या होगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब होता है trading, profit and loss, balance sheet. ये तीनों चीज़ें अगर आपको बनानी है तो आपके पास ट्रायल बैलेंस होना चाहिए। अगर आपके पास ट्रायल बैलेंस नहीं है तो आप ये तीनों चीज़ों को कैसे बनाओगे, ठीक है। तो सबसे पहले लेजर अकाउंट बनाना है, फिर ट्रायल बैलेंस बनाना है, फिर बनाना है trading, profit loss and balance sheet. Simple. I hope आपको ये चीज़ समझ आई हो। उसके बाद हम आएंगे ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है, क्यों बनाना है। हमने पढ़ा भी क्यों बनाना है, क्योंकि अर्थमेटिकल एक्यूरेसी है कि नहीं ये चेक करने के लिए, एरर्स को लोकेट करने के लिए कहाँ पे गलती है, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए। तीनों चीज़ें हमने डिस्कस कर ली, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। लिमिटेशन क्या है? लिमिटेशन वही है कि ट्रायल बैलेंस कभी कभी हमारी गलती नहीं ढूंढ पाता है। कब कब नहीं ढूंढ पाता है? जब हमने एंट्री ओमिट कर दी हो, या तो एक ही एंट्री को दो बार पास कर दिया हो, या फिर कोई ऐसी गलती की हो जिसमें डेबिट और क्रेडिट का टोटल मैच हो गया। आइए देखते हैं। पहला, when posting the same entry twice, एक ही एंट्री को दो बार कर दिया तो भी आपको गलती पता नहीं चलेगी। When posting made in the wrong account but amount is correct, आपने दीपक के जगह कैलाश को डेबिट कर दिया तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा, क्योंकि डेबिट तो हो ही रहा है ट्रांजैक्शन, चाहे वो दीपक के अकाउंट में हो या कैलाश के अकाउंट में ट्रांजैक्शन हो, तो ट्रांजैक्शन जो है वो तो डेबिट हो ही रहा है, तो इससे हमको गलती पता नहीं चलेगी। यानी कि अगर अकाउंट गलत है पर अमाउंट सही है तो ट्रायल बैलेंस टैली हो जाएगा, ठीक है। अब when both accounts have wrong amount posted, अब क्या हुआ, आपने दोनों अकाउंट में गलत पोस्ट कर दिया। आपको करना था purchase account debit to Deepak 5000, आपने कर दिया purchase account debit to Deepak 500। अब आपने दोनों अकाउंट में 500 लिखा तो आपको क्या ट्रायल बैलेंस में डिफरेंस आएगा? नहीं आएगा, क्योंकि आपने 500 से दोनों अकाउंट में टैली एंट्री मारी है। अगर आपने एक अकाउंट में 5000 से मारी होती और दूसरे अकाउंट में 500 से मारी होती तब तो आपको डिफरेंस पता चल जाता ट्रायल बैलेंस से, ठीक है।
फिर when transaction is completely left out and not posted, जब कोई ट्रांजैक्शन ऐसा है जो कंप्लीटली आपने छोड़ दिया, ओमिट कर दिया, तो भी आपको कोई भी गलती पता नहीं चलेगी। I hope आपको ये चीज़ समझ आई हो कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। नहीं आई है कोई बात नहीं, थ्योरेटिकल है, आपको ट्रायल बैलेंस बनाना आना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। अब हम आएंगे preparation of trial balance. Trial balance कब बनाते हैं, कब बनाते हैं ट्रायल बैलेंस? सोचिए ज़रा, कब बनाएंगे trial balance? Trial balance are prepared at the end of an accounting year. Accounting year खत्म होने पे बनाते हैं, ठीक है। But companies can prepare trial balance at the end of different period to ascertain the accuracy of account. Company कभी भी बना सकती है, जनरली ईयर के एंड में बनता है। क्यों? क्योंकि सारे अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस निकल जाता है और क्लोजिंग बैलेंस निकलने के बाद हमको ट्रायल बैलेंस बनाना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, इसीलिए, ठीक है। अब ट्रायल बैलेंस का एक प्रोफॉर्मा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस प्रोफॉर्मा को समझाने से पहले एक बात मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहता हूँ। कौन सी बात याद दिलाना चाहते हो भैया जी? आपके भैया आपको ये याद दिलाना चाहते हैं कि 5 कैटेगरी होती है Accounts की, याद है कि नहीं? अगर आपने पिछला वीडियोस देखा है तो आपको पता है 5 कैटेगरी कौन सी कौन सी होती है। एसेट्स और एक्सपेंस, ये दोनों साथ में है भाई भाई। और क्या है, और क्या है बताइए, बताइए और क्या है, याद आ रहा है कुछ? अगर आपने बोला है LIC तो बिल्कुल सही है, LIC यानी कि लायबिलिटी, इनकम और कैपिटल बताया था। और मैंने ये भी बताया था कि ये दोनों जब बढ़ेंगे तो डेबिट होगा और ये तीनों जब बढ़ेंगे तो क्रेडिट होगा। बताया था कि नहीं बताया था? बताया था ना। तो अब आपको यही बात ध्यान में रखनी है कि एसेट और एक्सपेंस का हमेशा कौन सा बैलेंस होता है? डेबिट बैलेंस होता है। कौन सा बैलेंस होता है? डेबिट बैलेंस होता है। और लायबिलिटी, इनकम और कैपिटल का कौन सा बैलेंस होता है? हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आइए अब चलते हैं प्रोफॉर्मा की तरफ। पहला क्या दिया है? कैपिटल। कौन सा बैलेंस होगा? Credit. Land and building asset है, debit. Plant and machine asset है, डेबिट। इक्विपमेंट एसेट है, debit. Furniture and fixture asset है, डेबिट। कैश एसेट है, ये भी एसेट है। डेटर भी एसेट है, बिल रिसीवेबल भी एसेट है, स्टॉक भी एसेट है, WIP भी एसेट है, फिनिश गुड्स भी एसेट है। तो ये सारे डेबिट हो गए, सारे एसेट डेबिट हो गए, ठीक है। प्रीपेड इंश्योरेंस एसेट है, क्या होता है प्रीपेड इंश्योरेंस नहीं पता तो पिछला वीडियो देख कर आइए, उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है कि क्या होता है प्रीपेड एक्सपेंस, ठीक है। परचेस एक्सपेंस है डेबिट, कैरेज इनवर्ड एक्सपेंस है डेबिट, कैरेज आउटवर्ड एक्सपेंस है डेबिट।
सेल्स इनकम है क्रेडिट, सेल्स रिटर्न इनकम है क्रेडिट, परचेज रिटर्न, एक मिनट, एक मिनट है, एक मिनट, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। Sales credit, sales return debit, sales return क्या होता है? डेबिट होता है। परचेस रिटर्न क्या होता है? क्रेडिट होता है। इंटरेस्ट पेड एक्सपेंस है तो डेबिट, कमीशन रिसीव्ड इनकम है तो क्रेडिट, सैलरी एक्सपेंस है तो debit, long term loan liability, bills payable liability, creditors liability, outstanding salary liability, outstanding interest earned asset, advance from customers liability credit, drawings debit expense, या फिर कैपिटल अकाउंट कम होता है तो डेबिट करते हैं, ड्राइंग्स वहीं पर है। Reserve fund profit income credit, provision credit. समझ आया? समझ आया? इजी था, इजी था। क्या ध्यान में रखना है कि LIC जो है वो क्रेडिट होता है, एसेट एक्सपेंस डेबिट होता है, बस उतना ही ध्यान में रखना है। अब तीन मेथड होते हैं, तीन मेथड होते हैं ट्रायल बैलेंस बनाने के लिए। पहले मेथड का नाम है टोटल्स मेथड, दूसरे का नाम है बैलेंस मेथड और तीसरे का टोटल कम बैलेंस मेथड। हमको 1 सीखना है और 2 सीखना है, 1 सीखना है और 2 सीखना है, क्योंकि अगर हमने 1 और 2 सीख लिया तो 3 इजी है, क्योंकि 3 में दोनों मेथड से बनाना है, 3 में दोनों मेथड से बनाना है। आइए अब एक एग्जाम्पल के साथ चलेंगे। ये मेरा एग्जाम्पल है, देखो मेरा एग्जाम्पल है, मेरे एग्जाम्पल में लेजर अकाउंट दिए हुए हैं। आपको लेजर अकाउंट समझ आते हैं? लेजर अकाउंट में दो साइड होती है, दो साइड होती है, इस साइड डेबिट और इस साइड क्रेडिट। सारे लेजर अकाउंट में ऐसे ही होता है, ठीक है। देखो दो मेथड है, पहला है टोटल मेथड, दूसरा है बैलेंस मेथड। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको टोटल मेथड में क्या करना है। प्रोफॉर्मा दोनों में सेम बनेगा, प्रोफॉर्मा दोनों में सेम बनेगा। आइए टोटल मेथड देखते हैं। टोटल मेथड में हमको डेबिट साइड का टोटल करना है और क्रेडिट साइड का टोटल करना है, दोनों साइड का टोटल करना है और लिख देना है, बैलेंस नहीं निकालना है। ध्यान से सुनना, टोटल मेथड में डेबिट साइड का टोटल करना है, क्रेडिट साइड का टोटल करना है और दोनों के टोटल को लिख देना है। क्लोजिंग बैलेंस नहीं निकालना है, क्लोजिंग बैलेंस नहीं निकालना है। ओपनिंग बैलेंस लिखना है क्या? हाँ लिखना है, ओपनिंग बैलेंस लिखना है, पर क्लोजिंग बैलेंस नहीं निकालना है, ठीक है। आइए पहला अकाउंट, अगर मैं रावत का कैपिटल अकाउंट देखूं तो ओपनिंग बैलेंस को लेना है, कैश को लेना है, टोटल कितना आ गया 60,000। और इस साइड क्लोजिंग बैलेंस को लेना है क्या? क्लोजिंग बैलेंस को नहीं लेना, तो इस साइड का टोटल 0। समझ आया? देखते हैं ट्रायल बैलेंस में, ये देखो रावत का अकाउंट 0 और 60,000, ठीक है। फिर ये परचेज दिख रहा है आपको, यहाँ पर परचेस अकाउंट दिख रहा है। परचेस अकाउंट का पहले देख लेते हैं। परचेस अकाउंट का डेबिट साइड का टोटल है 62,000। क्लोजिंग बैलेंस को लेना है क्या, नहीं लेना, तो 0। जहां पर भी बैलेंस कैरिड डाउन लिखा है उसको टोटल में नहीं लेना है, बैलेंस कैरिड डाउन लिखा है उसको टोटल में नहीं लेना है। तो ये आ गया 62,000 और 0, ये देखो 62,000 और 0, ठीक। फिर डेप्रिसिएशन अकाउंट दिख रहा है आपको। डेप्रिसिएशन अकाउंट में इस सेट का टोटल 3,000, बैलेंस कैरिड डाउन को नहीं लेना है, 0, 3,000 और 0। तो ये देखिए 3,000 और 0, ठीक है। टोटल मेथड से बना रहे हैं हम। वेजेस अकाउंट, वेजेस में इस सेट का बैलेंस 5,000, इसको नहीं लेना है, 0, 5,000 और 0। तो देखिए 5,000 और 0। टोटल मेथड में दोनों साइड के अकाउंट की टोटलिंग करती जानी है, क्लोजिंग बैलेंस को नहीं लेना है। फिर कैश अकाउंट, इस सेट का टोटल 1 लाख और इसका टोटल नहीं लेना है 43 का, 43 का नहीं लेना है टोटल, तो कितना हो जाएगा 40, 50, 57,000, 57,000। तो देखो 1 लाख और 57,000 दिख रहा है आपको, 1 लाख और 57,000 दिख रहा है, ठीक है। फिर आगे आते हैं, आगे आते हैं सेल्स अकाउंट। सेल्स अकाउंट में इस सेट का टोटल 70,000, इसको नहीं लेना है बैलेंस को, तो इस सेट का 0, तो 0 और 70,000, देखिए 0 और 70,000। फिर राहुल अकाउंट, इस सेट का टोटल 55,000, क्योंकि इसको नहीं लेना है, और इस सेट का 75,000, तो देखिए 75 और 55, ठीक, 75 और 55। फिर दो अकाउंट बचे, रोहन का और मशीन का। रोहन के अकाउंट में इसको नहीं लेना है तो आ गया 40,000 और इस साइड आ गया 60,000 और मशीन में आ गया 3,000 और 20,000, क्योंकि इसको नहीं लेना है, क्लोजिंग बैलेंस को नहीं लेते। तो रोहन का 40, 60 और मशीन का 20,000 और 3,000।
रोहन का 40 60 और 20,000 3,000। तो मेरा दोनों साइड का टोटल मैच हो गया, देख सकते हो दोनों साइड का टोटल मैच हो गया। तो ऐसे बनता है हमारा टोटल मेथड। अब टोटल मेथड हो गया। अब हम आएंगे बैलेंस मेथड में। कौन से मेथड में? Balance method. Simple है, जो जो हमने नहीं लिया था अब हमको उसी को लेना है। जो जो हमने अभी तक नहीं लिया था अब हमको उसी को लेना है। देखो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस ये वाला नहीं लिए थे 60,000, तो अब 60,000 लेंगे। अच्छा एक बात बताओ, 60,000 कौन सा बैलेंस है, डेबिट है कि क्रेडिट है? क्रेडिट है। क्यों पता है? क्योंकि जब यहाँ बैलेंस लिखते हैं ना तो वो ब्रॉड डाउन इस साइड होता है, ब्रॉड डाउन इस साइड होता है, तो हमको उल्टे साइड पे लिखना है, ठीक है। तो देखो कैपिटल अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है 60,000, तो क्रेडिट बैलेंस आएगा 60,000, ठीक है। फिर रोहन अकाउंट का बैलेंस दिख रहा है आपको, रोहन अकाउंट का बैलेंस 20,000, क्रेडिट बैलेंस है क्योंकि डेबिट साइड में लिखा है तो यहां पर आ गया credit balance 20,000, credit balance 20,000। फिर मशीन अकाउंट, मशीन अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस 70,000 आया और वो यहाँ पर आ जाएगा डेबिट साइड में, तो मेरे डेबिट साइड में आएगा 17,000। फिर राहुल का अकाउंट बैलेंस 20,000 इस साइड आया तो डेबिट बैलेंस 20,000, सेल्स का बैलेंस इस साइड आया क्रेडिट बैलेंस, तो राहुल का 20 डेबिट, सेल्स का 70 क्रेडिट, 20 डेबिट 70 क्रेडिट। फिर कैश अकाउंट डेबिट बैलेंस 43,000 इस साइड आया, वेजेस डेबिट बैलेंस 5,000 इस साइड आएगा, डेप्रिसिएशन 3,000 इस साइड आएगा, परचेज 62,000 इस साइड आएगा। बाकी सारे डेबिट बैलेंस है 43, 5, 3 और 62 टोटल करोगे तो 1,50,000, और इस बार भी टैली हो जाएगा। तो आपको समझ आया दोनों मेथड में क्या फर्क है। टोटल मेथड में दोनों साइड के टोटल मारने हैं, टोटल मेथड में both side total without taking closing balance, और बैलेंस मेथड में Taking only balancing figure. समझ आया कैसे बनाना है? बहुत इजी है, ठीक है। अब ये हो गया। अब जब दोनों मेथड एक साथ आएगा, जब दोनों मेथड एक साथ आएगा तो क्या करना है, चार कॉलम बनाना है, चार कॉलम बनाना है और सेम वैसे ही लिख देना है, सेम दोनों को जोड़ के लिख देना है। टोटल वाला यहाँ पर, टोटल वाला यहाँ पर लिखना है, टोटल वाला सब इस साइड लिखना है, ये पूरा टोटल वाला आएगा, ठीक है, ये पूरा टोटल वाला, और इस साइड जो है वो बैलेंस वाला, कौन सा वाला, बैलेंस वाला। दोनों मेथड को एक साथ बना देना है तो आएगा using total and balance method. यहाँ पर होता है हमारा ट्रायल बैलेंस खत्म, यहाँ पर होता है ट्रायल बैलेंस खत्म। अभी <clears throat> ट्रायल बैलेंस में क्लोजिंग स्टॉक नहीं आता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नहीं पता तो ध्यान में रखना, क्लोजिंग स्टॉक नहीं आता है, ठीक। फिर rectification of errors, rectification of errors में आते हैं। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर क्या होता है, जब हम कोई गलती करते हैं तो उसको सुधारना है तो उसको बोलेंगे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स, ठीक है। दो टाइप के एरर होते हैं, दो टाइप के एरर होते हैं। एक एरर जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते और एक बैलेंस जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट करते हैं। जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते वो ट्रायल बैलेंस से पता नहीं चलेंगे, जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट करते हैं वो ट्रायल बैलेंस बनाने से पता चल जाएंगे। कैसे? डेबिट और क्रेडिट मैच नहीं होगा तो। समझ आया दो टाइप के error, that do not affect और इफेक्ट, जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते और जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे ऐसे एरर जो ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते। This are those errors that are committed in two or more account. दो या दो से ज़्यादा अकाउंट में एरर होते हैं तो इनका इफेक्ट जो है ट्रायल बैलेंस में नहीं आता और इसको रेक्टिफाई करने के लिए रेक्टिफाइंग जनरल एंट्री पास करनी पड़ती है, ठीक है। जब दो अकाउंट में गलतियां होती है तब ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट पता नहीं चलता है और इसको रेक्टिफाई करने के लिए हमको रेक्टिफाइंग जनरल एंट्री पास करनी पड़ती है, ठीक है। अब कितने टाइप के एरर हो सकते हैं? सबसे पहला error of omission. Error of omission का मतलब है अगर आपने कोई एंट्री पास ही नहीं की, अगर आपने कोई एंट्री पास ही नहीं की, कोई रिकॉर्ड ही नहीं की, तो वो ओमिट हो गई, ओमिट हो गई तो ट्रायल बैलेंस में उसका इफेक्ट पता नहीं चलेगा। When the transaction is omitted to be recorded, example goods sold to Mohan were omitted to be recorded in the sales book. अगर आपने गुड्स सोल्ड किया और उसको रिकॉर्ड ही नहीं किया तो क्या ट्रायल बैलेंस में पता चलेगा?
नहीं चलेगा, ट्रायल बैलेंस में पता नहीं चलेगा। फिर कंपेंसेटिंग एरर, ऐसे एरर जहां पर आपने डेबिट गलत किया पर अमाउंट सही डेबिट किया, डेबिट गलत किया पर अमाउंट सही डेबिट किया, तो आपका ट्रायल बैलेंस का टोटल मैच हो जाएगा। When the net effect of two or more errors result in nil, it is referred to as compensating error. For example, purchase account has an excess debit of 5000 and the sales return account is undercasted by the same account. क्या हुआ, परचेस अकाउंट में एक्सेस डेबिट हो गया, परचेस अकाउंट में एक्सेस डेबिट हो गया। पहले एक बात बताओ, परचेस क्या होता है? डेबिट। सेल्स रिटर्न क्या होता है? डेबिट। परचेस में ज़्यादा डेबिट हो गया और सेल्स में कम डेबिट हो गया, परचेस में ज़्यादा डेबिट हो गया और सेल्स में कम डेबिट हो गया, लेकिन अमाउंट सेम है, अमाउंट सेम है, तो क्या इफेक्ट पता चलेगा? नहीं चलेगा ना भाई, कैसे चलेगा बताओ। 5000 बढ़ गया, 5000 कम हो गया, इफेक्ट जीरो, इफेक्ट जीरो। तो ऐसे ट्रांजैक्शंस जहां पर दो अकाउंट है पर दोनों अकाउंट की गलती ऐसे हुई है कि वो आपस में सेट ऑफ हो गई, उसको बोलते हैं हम कंपेंसेटिंग एरर। एक की गलती को दूसरी गलती कंपनसेट कर दे रही है, तो उसको हम बोलेंगे कंपनसेटिंग एरर। ठीक है, उसके बाद आते हैं हम error of principle. Error of principle यानी कि जो भी आपके रूल्स एंड रेगुलेशन है आपने उसको गलत फॉलो किया पर आपने डेबिट सही किया, डेबिट में अमाउंट सही किया, अकाउंट गलत था अमाउंट सही था, तो आपका आएगा error of principle. If any accounting principle is violated while recording the transaction, such error do not affect trial balance. For example, addition of machine. अगर आपने मशीन ऐड किया तो आप क्या डेबिट करोगे? मशीन अकाउंट डेबिट करोगे। Wrongly debited to repair and maintenance, आपने क्या किया, रिपेयर एंड मेंटेनेंस डेबिट कर दिया, मशीन डेबिट करने के बदले रिपेयर एंड मेंटेनेंस डेबिट कर दिया और आपने रिवेन्यू एक्सपेंडिचर बना दिया कैपिटल एक्सपेंडिचर को। मशीन खरीदना कैपिटल एक्सपेंडिचर है, मशीन अकाउंट डेबिट होना चाहिए, पर आपने रिपेयर्स को डेबिट कर दिया और उसको रिवेन्यू एक्सपेंडिचर बना दिया। अब क्या गलती पता चलेगी ट्रायल बैलेंस से? नहीं, क्योंकि आपने एसेट को डेबिट नहीं किया पर आपने एक्सपेंस को डेबिट कर दिया, तो डेबिट तो किया। देखो, अगर मैं कान ऐसे पकड़ूं या ऐसे पकड़ूं या ऐसे पकड़ूं, कैसे भी पकड़ूं, पकड़ना तो कान ही है। तो अगर मेरे को डेबिट करना है तो मैं कोई भी अकाउंट डेबिट करूं, पर अगर मेरा अमाउंट सही होगा तो मेरा ट्रायल बैलेंस हमेशा टैली हो जाएगा। इस एरर को बोलते हैं हम एरर ऑफ प्रिंसिपल। फिर आता है incorrect account in the original book. आपको एक अकाउंट डेबिट करना था आपने उसके बदले दूसरा डेबिट कर दिया। Instead of Babu account Shyam account is maintain, Babu की जगह आपने श्याम के अकाउंट में पूरे ट्रांजैक्शन डाल दिए तो भी आपका ट्रायल बैलेंस टैली हो जाएगा, क्योंकि आपका डेबिट साइड और क्रेडिट साइड टैली हो जाएगा। फिर posting to the wrong account, अगर आपने गलत अकाउंट में पोस्ट कर दिया, instead of posting in purchase account the transaction is posted in sales account. आपको एंट्री मारनी थी purchase account debit to Ram, आपने मार दी Ram account debit to sale. Amount सही डाल दिया डेबिट क्रेडिट में। अगर आपने अमाउंट सही डाल दिया तो आपको गलती ट्रायल बैलेंस में पता नहीं चलेगी। इससे हमको एक बात समझ आता है कि जहां पर मैक्स में गलती होगी, मैक्स में यानी कि नंबर्स में, वही गलती हमको ट्रायल बैलेंस बता पाएगा। अगर रूल रेगुलेशन में गलती होगी तो ट्रायल बैलेंस बता नहीं पाएगा। तो 5 टाइप के एरर होते हैं। एक बार और, एरर ऑफ ओमिशन जो कंप्लीटली छूट गया, कंपनसेटिंग दो एरर हुए पर एक एरर ने दूसरे को कंपनसेट कर दिया, error of principle rules and regulation में गलती हो गई, incorrect account in the original book हमने गलत अकाउंट बना दिया और हमने गलत पोस्टिंग कर दी। 5 टाइप के एरर्स होते हैं, आप एक बार पढ़ लीजिए इसको, 5 टाइप के एरर्स को पढ़ लिया आपने, ठीक है। एक बात और, ये जो PDF है इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। फिर error that affect the trial balance, कौन से ऐसे एरर है जो हमारे ट्रायल बैलेंस को अफेक्ट करते हैं। पहला एरर ऑफ ओमिशन। अब देखो एरर ऑफ ओमिशन तो इसमें भी था और इसमें भी है, पर दोनों में फर्क है। क्या फर्क है पता है? ये ओमिशन जो है ये वन साइडेड है, ये ओमिशन वन साइडेड है। इसका मतलब आपने एक अकाउंट में एंट्री की पर दूसरे अकाउंट में एंट्री नहीं की। तब when entry is not recorded in only one account giving rise to undercasting और ओवरकास्टिंग। अंडरकास्टिंग का मतलब कम कर देना और ओवरकास्टिंग का मतलब, अरे यार क्या हो जाता है इसको बार बार, ओवरकास्टिंग का मतलब ज्यादा कर देना।
ओवरकास्टिंग का मतलब ज़्यादा कर देना और अंडरकास्टिंग का मतलब कम कर देना। जब आपने कोई एक अकाउंट में गलती की तो आपकी गलती जो है वो पकड़ा जाएगी ट्रायल बैलेंस में। For example, credit sales to Mohan was recorded in the sales book but not posted to Mohan account. अब आपने मोहन के अकाउंट में पोस्ट नहीं किया पर सेल्स को क्रेडिट कर दिया, तो मेरा क्रेडिट और डेबिट का टोटल मैच नहीं होगा, है ना, क्योंकि मैंने एंट्री में खाली सेल्स को क्रेडिट किया, मोहन को डेबिट नहीं किया। ठीक है, ये हो गया error of omission. Error of commission, when an error is made while adding, subtracting और टोटलिंग the ledger. जब आपने कोई ऐसी गलती की जहां पर आपने प्लस माइनस या टोटल करने में गलती कर दी तो आपके ट्रायल बैलेंस में इफेक्ट आएगा और ऐसे एरर को बोलते हैं एरर ऑफ कमीशन। कहाँ पर गलती होती है? एडिंग, सब्सट्रैक्टिंग और टोटलिंग में गलती होती है। ऐसी गलती को बोलते हैं हम error of commission. Wrong posting, there may be a chance there is wrong posting of amount और posting the amount on the wrong side in the ledger account. यानी कि आपने अमाउंट गलत डाला, आपने अमाउंट गलत डाला, डेबिट में 5000 डाला और क्रेडिट में 500 डाला, तो आपका ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होगा और इस गलती को आप ट्रायल बैलेंस से पता लगा सकते हो। या फिर आपने ये दोनों एंट्री थी डेबिट और क्रेडिट की, आपने डेबिट साइड में पोस्टिंग किया 5000 और फिर ये 5000 को भी आपने डेबिट साइड में पोस्ट कर दिया, तो भी आपका गलती पता चल जाएगा, तो भी आपका गलती ट्रायल बैलेंस से पता चल जाएगा, क्योंकि आपने खाली डेबिट किया, आपने क्रेडिट कोई भी ट्रांजैक्शन को नहीं किया, इसीलिए आपका ट्रायल बैलेंस टैली नहीं होगा। ठीक है, ठीक है। अब एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। देखो, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स एक ऐसा चैप्टर है जिसको आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ईजिली वो आपको समझ आएगा। ठीक है, अब मैंने आपको बता दिया कितने टाइप के एरर होते हैं। अब मैं आपको एक क्वेश्चन से ये बता देता हूँ कि आपको एरर को सॉल्व कैसे करना है। हमेशा जब कोई हार्ड एरर आता है तो आपको पहले सही एंट्री लिखनी है, फिर गलत एंट्री लिखनी है और फिर उसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री लिखनी है, जो मैं आज आपको करके दिखाऊंगा। आपको स्टार्टिंग के कुछ वीडियोस में ऐसे करना है और उसके बाद जो है वो आप ऑटोमेटिकली सीख जाओगे। मतलब स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन आप ऐसे बनाओ, फिर आप ऑटोमेटिकली उसको सीख जाओगे। तो अब मैं आपको इलस्ट्रेशन 1 जो है वो पहले सही एंट्री, फिर गलत एंट्री और फिर जो है आपकी रेक्टिफिकेशन एंट्री करके दिखाऊंगा। टोटल 7 पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है, आपको हमेशा ऐसे करना है जब तक आप एक्सपर्ट नहीं बन जाते। एक बार आप एक्सपर्ट बन गए उसके बाद आपको सही एंट्री गलत एंट्री पास करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा सीधा जो है वो डायरेक्ट एंट्री कर सकते हो। ठीक है, अब आते हैं हम हमारे क्वेश्चन में। हमारा इलस्ट्रेशन क्या बोलता है, देखो, सबसे पहले हमारे इलस्ट्रेशन में ऊपर साइड में एक लाइन लिखी है, आप देख सकते हो, trial balance of ABC limited does not meet, it showed an excess credit 20,000। Excess credit 20,000 का मतलब डेबिट साइड का बैलेंस, डेबिट साइड का बैलेंस, बैलेंस क्रेडिट है पर डेबिट साइड में आता है नीचे, उल्टा होता है लेजर में, उल्टा होता है। तो आपको ये जो है ये एक्सेस क्रेडिट वाला जो है ना, ये डेबिट साइड में ब्रॉट डाउन करना है 20,000 सस्पेंस अकाउंट में, ठीक है। ये क्या है, डिफरेंस इन सस्पेंस अकाउंट। आखिरी में बताऊंगा सस्पेंस अकाउंट कैसे बनाना है। पहले हम आते हैं पहले वाले ट्रांजैक्शन में। पहले वाला ट्रांजैक्शन क्या बोलता है, sales return book overcast by 2000, overcast by 2000। Overcast होना यानी कि बढ़ जाना, सेल्स रिटर्न बढ़ जाना, ठीक है। अब हम यहाँ पर तीन कॉलम बनाएंगे, सही का, गलत का और रेक्टिफाइंग का। पहले ट्रांजैक्शन में क्या हुआ, जो हमारा सेल्स रिटर्न है, गलत क्या हुआ, सेल्स रिटर्न बढ़ गया 2000 से, ये गलत हो गया, गलत हो गया। तो सेल्स रिटर्न बढ़ गया 2000 से, गलत हो गया। सही क्या होता, सेल्स रिटर्न बराबर रहता तो सही होता, सेल्स रिटर्न बराबर रहता तो सही होता, पर 2000 से बढ़ गया। तो अब मैं रेक्टिफिकेशन एंट्री में क्या करूंगा, सेल्स रिटर्न को कम करूंगा। तो एक बात बताओ, सेल्स रिटर्न का कौन सा बैलेंस होता है, सेल्स का होता है क्रेडिट, सेल्स रिटर्न का होता है डेबिट। अब मेरा डेबिट बढ़ गया, मेरा डेबिट बढ़ गया, गलती हो गई, डेबिट बढ़ गया, ज़्यादा हो गया 2000 से डेबिट, तो मेरी गलती हो गई। तो अब मैं क्या करूंगा, रेक्टिफिकेशन एंट्री में टू सेल्स रिटर्न क्रेडिट कर दूंगा और सस्पेंस अकाउंट को डेबिट कर दूंगा। समझ आया? क्योंकि वन साइडेड एरर है, टोटलिंग में गलती हो गई, सेल्स रिटर्न जो है वो ओवरकास्ट हो गया, 2000 ज़्यादा डेबिट हो गया, तो 2000 को क्रेडिट कर दो सेल्स रिटर्न को और सस्पेंस अकाउंट को डेबिट कर दो, ठीक है। तो देखो पहले एंट्री क्या होगी, suspense account debit to sales return, ये रही पहले entry, suspense account debit to sales return. दूसरी एंट्री क्या है, purchase book was undercast by 1200। अब यहाँ पर एक वर्ड है अंडरकास्ट। परचेस क्या होता है, डेबिट। परचेस क्या होता है, डेबिट, और कम डेबिट हुआ परचेस, तो मेरा जो परचेस है, गलती क्या हो गई मेरे से सेकेंड पॉइंट में, क्या हो गया, सेकेंड पॉइंट में मेरे से गलती क्या हो गई, मेरा जो परचेस है वो कम डेबिट हो गया, कम डेबिट हो गया तो रेक्टिफिकेशन एंट्री में मैं परचेस को डेबिट कर दूंगा और सस्पेंस अकाउंट को क्रेडिट। तो मेरी एंट्री क्या होगी, purchase account debit to suspense account. समझ आया? देखो अंडरकास्ट होना कम होना, कम होगा तो ज़्यादा कर देना, ओवरकास्ट यानी कि ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा तो उसको कम कर देना। तो यहाँ पर आ गया मेरा purchase account debit to suspense account. समझ आया? उसके बाद बहुत ही important transaction in the sales book. Sales book का क्या होता है बैलेंस? सेल्स बुक का बैलेंस क्या होता है? सेल्स अकाउंट का बैलेंस क्या होता है? Credit. Page number 4 was carry forward to page number 5 as 20,000 instead of 2400, sorry 2000 instead of 2400। अब एक बात बताओ, होना कितना चाहिए था? होना कितना चाहिए था? होना चाहिए था 2400। हुआ कितना? 2000, कम हुआ। तो अब हमको 400 रुपये कम किया हमने, तो अब हमको 400 रुपये कम हो गया, 400 रुपये कम हो गया, ठीक है, माइनस 400 लिख दिया। फिर and total of page number 8 was carry forward to page number 9 as 11,200 instead of 10,000। होना था 10,000, होना था 10,000 और हो गया 11,200, ज़्यादा हो गया, ज़्यादा हो गया, कितना ज़्यादा हो गया? प्लस 1200। यानी कि हमने टोटलिंग में दो बार मिस्टेक कर दी। पहली बार हमने 400 कम लिया और दूसरी बार हमने 1200 ज़्यादा लिया, तो मेरा नेट इफेक्ट कितना आया? 800 प्लस, यानी कि मैंने सेल बुक को ओवरकास्ट कर दिया 800 रुपीज़ से। ठीक है, समझ आया आपको मैंने कैसे ओवरकास्ट किया सेल बुक को 800 रुपीज़ से? पहले मेरे को 2400 लेना था, मैंने लिया 2000, तो 400 कम लिया तो मैंने 400 माइनस में लिखा। और फिर मेरे को लेना था 10,000, मैंने ले लिया 11,200, मैंने 1200 ज़्यादा ले लिया तो मैंने प्लस 1200 लिखा। और फिर दोनों का नेट निकाला तो मैंने 800 रुपीज़ ओवरकास्ट कर दिया। ओवरकास्ट करना यानी कि सेल को बढ़ा देना। 800 रुपीज़ से मैंने सेल को ओवरकास्ट कर दिया, तो मेरी थर्ड एंट्री में मैंने गलती क्या की, सेल्स को बढ़ा दिया 800 रुपीज़ से। तो अब मैं सेल्स को कम करूँगा, सेल्स को कम करूँगा तो सेल्स डेबिट to suspense, sales debit to suspense 800 rupees. तो देखिए मेरी एंट्री क्या हुई है, sales account debit to suspense 800 rupees. ठीक है, फिर point number 4, goods return to Ram 2000 were recorded through the sales book. अब ये गुड्स रिटर्न टू राम, ये परचेज रिटर्न है कि सेल्स रिटर्न बताओ? परचेज रिटर्न है कि sales return? Purchase return. Goods return to Ram purchase return है। परचेज रिटर्न क्या होता है? परचेज डेबिट होता है तो परचेज रिटर्न क्रेडिट होता है। और हमने कहाँ डाल दिया? सेल्स बुक में। हमने सेल्स को क्रेडिट कर दिया। समझ आया हमने क्या गलती की? हमने सेल्स को कर दिया क्रेडिट। ठीक है, अब आते हैं यहाँ पर, असल में पॉइंट नंबर 4 में गलती क्या हो गई? सेल्स क्रेडिट हो गया। गलती क्या हो गई? सेल्स क्रेडिट हो गया और परचेस रिटर्न क्रेडिट नहीं हुआ, है ना। परचेस रिटर्न क्रेडिट नहीं हुआ और सेल क्रेडिट हो गया। अगर मैं परचेस रिटर्न करूँ तो परचेस रिटर्न क्रेडिट होता है ना, तो मैंने गलती क्या की, परचेस रिटर्न की जगह सेल्स को क्रेडिट कर दिया, परचेस रिटर्न की जगह सेल्स को क्रेडिट कर दिया। तो अब मैं सेल्स को करूंगा डेबिट और परचेस रिटर्न को कर दूंगा क्रेडिट, तो मेरा आंसर सही हो जाएगा। हाँ सही हो जाएगा, क्योंकि मैंने जो सेल्स पहले क्रेडिट किया था उसको अब डेबिट कर दिया और परचेस रिटर्न जो क्रेडिट नहीं किया था उसको अब क्रेडिट कर दिया। तो मेरी एंट्री हो गई sales account debit to purchase return. ठीक है, देखो sales account debit to return outward, return outward यानी कि परचेस रिटर्न, अमाउंट आ गया 2000। फिर क्रेडिट परचेस, परचेस डेबिट होना चाहिए था, परचेस डेबिट होना चाहिए था, from MN company recorded through sales book और सेल्स क्रेडिट हो गया। अब एक बात बताओ, मैंने परचेस की एंट्री सेल में पास कर दी, गलती हुई, ठीक है। पांचवें पॉइंट में मेरी सही एंट्री होती purchase account debit to MN company 16,000, क्या ये मेरी सही एंट्री होती? हाँ। मैंने गलत एंट्री क्या की, MN company debit to sales 16,000, ये गलत एंट्री की मैंने, गलत एंट्री की मैंने। मेरी सही एंट्री होती purchase account debit to MN company, मैंने गलत एंट्री की MN company debit to sale. अब मेरे को सही करना है, अब मेरे को सही करना है, रेक्टिफिकेशन करना है। तो मैं रेक्टिफिकेशन में क्या करूंगा, जो डेबिट नहीं हुआ, जो डेबिट होना चाहिए था, परचेज डेबिट होना चाहिए था, तो उसको मैं डेबिट कर देता हूं, परचेज डेबिट। क्या सेल्स क्रेडिट होना चाहिए था? क्या नहीं होना चाहिए था, पर सेल्स गलती से क्रेडिट हो गया। तो अब मैं क्या करूंगा, सेल्स को भी डेबिट, सेल्स को भी डेबिट, सेल्स को भी डेबिट। अब MN company को मैंने डेबिट कर दिया, क्या ये डेबिट होना चाहिए था? नहीं, इसको तो क्रेडिट होना चाहिए था सही एंट्री के हिसाब से। MN company को सही एंट्री के हिसाब से क्रेडिट होना चाहिए था, पर मैंने क्या कर दिया, डेबिट। तो अब एक बात बताओ, अगर मैं सही एंट्री करूंगा तो टू MN company करूंगा एक बार, और दूसरी बार जो ये गलत एंट्री डेबिट की उसको भी सुधारूंगा, तो MN company में दो इफेक्ट आएगा। MN company में दो इफेक्ट आएगा, कैसे? सही entry purchase account debit to MN company तो होती, तो मैंने परचेस को डेबिट कर दिया, MN company को क्रेडिट कर दिया। अब जो गलत एंट्री की है उसको रिवर्स करना पड़ेगा, तो सेल्स को डेबिट कर दिया और एक बार MN company को क्रेडिट करना पड़ेगा, तो MN company को दो बार क्रेडिट करना पड़ेगा। तो मैं दो बार अमाउंट लिखूंगा, 16 + 16 32, और ये दोनों में आ जाएगा 16 और 16। तो मेरा एंट्री होगा purchase account debit 16, sales debit 16 to MN company 32। समझ आया क्यों 32 आया? क्योंकि सही एंट्री के हिसाब से MN company credit होना चाहिए था, लेकिन गलत एंट्री में डेबिट हो गया, उल्टा हो गया। तो अब मेरे को दो बार क्रेडिट करना पड़ेगा, एक बार सही एंट्री के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा और एक बार जो गलत एंट्री की है उसको सुधारने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा, तो दो बार क्रेडिट करना पड़ेगा। तो मैंने अमाउंट को दो बार लिखा, ठीक है। तो एंट्री समझ आई आपको? एंट्री समझ आई आपको? क्या एंट्री हो गई? Purchase debit, sales debit to MN company 16 16 32। फिर point number 6, credit purchase from SN company recorded through sales book, however SN company were correctly credited. Question बोल रहा है कि SN company में कोई भी गलती नहीं हुई है, SN company में कोई भी गलती नहीं हुई है। गलती कहाँ हुई है? सेल्स और परचेस में। हमने परचेस को कहाँ डाल दिया? सेल में डाल दिया, ठीक है। फिर से वही गलती की हमने, परचेस को सेल में डाल दिया। तो एक बात बताओ, मेरी सही एंट्री के हिसाब से परचेस डेबिट होना चाहिए, पर मैंने क्या किया, सेल्स को क्रेडिट कर दिया। तो अब मैं रेक्टिफिकेशन एंट्री में क्या करूंगा, पहले तो परचेस को डेबिट करूंगा, ये जो सेल्स क्रेडिट हुआ है गलत हुआ है, इसको भी डेबिट कर दूंगा, और टू सस्पेंस लिख दूंगा और अमाउंट आ जाएगा 10 10, दोनों को प्लस करके 20। समझ आया? जब भी डेबिट और क्रेडिट की गलती होती है, यानी कि डेबिट होना चाहिए और क्रेडिट हो गया, तब अमाउंट हमेशा प्लस करके आता है। ठीक है, क्वेश्चन के हिसाब से मैंने अपने क्रेडिटर के अकाउंट में कोई भी गलती नहीं की। मैंने गलती कहाँ की? सेल्स और परचेस में। सेल्स को क्रेडिट कर दिया, परचेस को डेबिट करना था, तो मैं रेक्टिफिकेशन एंट्री में पहले परचेस को डेबिट कर देता हूँ, सेल्स को जो डेबिट क्रेडिट किया था उसको वापस डेबिट कर देता हूँ और टू सस्पेंस 20। I hope आपको ये समझ आया हो। Purchase account debit, sales account debit to suspense account, ये होगी मेरी entry. Purchase debit, sales debit to suspense 10 10 20। ठीक है, फिर आखिरी salary paid 4000 was debited to employees personal account. Salary pay करते हैं तो सैलरी डेबिट करते हैं, और मैंने एम्प्लॉय के पर्सनल अकाउंट को डेबिट कर दिया, तो सैलरी को डेबिट कर देते हैं क्योंकि डेबिट नहीं हुआ है, सैलरी अकाउंट डेबिट। और एम्प्लॉय जो गलती से डेबिट हो गया था उसको क्रेडिट कर देते हैं to employees account 4000 4000। I hope आपको ये सब समझ आया हो। कुछ नहीं करना है, पहले ये सोचना है क्या होना चाहिए था सही, फिर ये सोचना है क्या गलत हो गया। जो गलत हो गया उसको उल्टा कर दो, गलत हो गया उसको उल्टा कर दो, और जो सही होना था उसको सही कर दो, जो सही होना था उसको सही कर दो, जो गलत हो गया उसको उल्टा कर दो, और अगर बैलेंस बच रहा है तो सस्पेंस अकाउंट में डाल दो। ठीक है, अब क्वेश्चन में सस्पेंस अकाउंट बनाने बोला है, और क्वेश्चन में ये भी बोला था कि सस्पेंस अकाउंट का जो बैलेंस है वो कितना है, कितना है, 20,000 बोला था, बोला था सस्पेंस अकाउंट का जो क्रेडिट बैलेंस है वो 20,000 होगा, बोला था कि नहीं बताओ, बोला था। तो अब हम क्या करेंगे, 20,000 रुपीज़ से स्टार्ट करेंगे। कहाँ से स्टार्ट करेंगे, 20,000 रुपीज़ से स्टार्ट करेंगे। लिखेंगे to difference as per trial balance 20,000। समझ आया? ये मैंने लिख दिया डेबिट साइड। फिर जितनी भी मैंने एंट्री से पास किया उसको मैं पोस्ट करूंगा। पहली एंट्री सस्पेंस डेबिट हुआ, सस्पेंस डेबिट हुआ तो सस्पेंस के डेबिट साइड में लिखेंगे 2000। सस्पेंस डेबिट हुआ, डेबिट साइड में लिख दिया 2000। दूसरे एंट्री में सस्पेंस क्रेडिट हुआ 1200, फिर क्रेडिट हुआ 800, फिर क्रेडिट हुआ 2000, 20,000 सॉरी, तो 1200, 800, 10 10 20, क्योंकि ये 20 में ये 2 आ रहे हैं, परचेस ऑफ सेल 10 10 हज़ार, तो ये परचेस ऑफ सेल 10 10 हज़ार, और मेरा टोटल 22 22 मैच हो गया। हमेशा सस्पेंस अकाउंट वाले क्वेश्चन में आपका टोटल मैच हो गया तो आपका आंसर सही है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका पूरा ट्रायल बैलेंस और रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर। अब यहाँ तक अगर आपने पढ़ लिया तो आपको जाकर बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए, और कॉन्फिडेंस क्वेश्चन सॉल्व करने से ही आता है, ये सब आपको तो पता ही है, ठीक है। अब दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करोगे तो आपको अगले सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे और पिछले भी देखने को मिलेंगे। लाइक कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए मैं और ज़्यादा इंजॉय करता हूँ। कमेंट करिए आपका डाउट, कमेंट करिए आपका डाउट, जो भी आपका डाउट है कमेंट करिए, लेकिन कमेंट कैसे करना है, डिटेल में करना है ताकि मेरे को आपका डाउट समझ आए, ठीक है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।